कि नमस्कार दोस्तो आपका धर्वन्तृ करिपा हेल्स सेंटर में बहुत-बहुत स्वागत दोस्तों आज कल बहुत सारे लोगों को आप सभी लोग जानते हैं कि सर्दियों की दिनों में जैसे-जैसे सर्दी बढ़ती जाएगी आपकी बॉडी की पेन मसल पेन बॉडी पेन घुटने गदल स्पाइन प्रॉब्लम यह सारी चीज़ें जो हैं सर्दियों में बढ़ जाती हैं और जिससे आप निजात पाने के लिए कई तरह के जबाड़क लगाते हैं और तरह तरह के नुसके भी इस्तेमार करते ह हैं लेकिन दोस्तों मैं को छोटा सा उपाहिए इस वीडियो के अंदर आपको बताने बाला हूं तो दोस्तों मैं चाहूंगा कि आप सभी भाई और मातव हैने इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें शेयर करें और चैनल को भी जूरू सब्सक्राइब करें दोस भी बहुत कारगर है नमबर बान कमर में दर्द है तब भी बहुत कारगर है लेकन घुटने की दर्द के लिए आख रोड की गिरी कमर की दर्द के लिए जो नरजियल का गोला होता है, जो हम बजार से खरीते हैं, उसकी गिरी को खाटे हैं, उसको आप कद्डू कस्का करके भी खासे थे हैं, उसको थोड़ा सा एक दो चमच लेगा करके आप दूद के अंदर बॉयल करके आप इसको पी सकते हैं, यह कमर दर्द वालों के लिए बहुत उपयोगी नुसका है अब दोस्तों एक और चीज बताऊंगा बहुत कारगर है यह जो अखरोट होता है बहुत सारी लोग जो है साइद किसे ने प्रयोग नहीं किया है यह किया होगा हमारे हिमाचल में पहने जैसे दंत मंजन करते थे त और और ते तो मोसली किया करती थी और उसके उससे क्या होता था कि होंट जो थे वो लाल हो जाते थे यानि कि लिपिस्टी के लगाने की भी समस्या खत्म और वो कहीं दिनों तक होंट जो थे वो क्या होता था लाल रहते थे और दांतों को चमकाते थे दांतों के कीड़े को खत्म करते थे यह अखरोड की पेड़ की छिलकी की बात कहरा हूँ मैं पहाड़ा हूँ मैं इसकी जो दातुन है वो पहाड़ी लोग बेजते हैं इसकी दातुन तो यह जो अखरोड की च्छाल है इसको आपको मिल जाती है तब ही अच्छा है या जब आप अखरोड फोड़त हैं जुसका बाहरी छिलका होता है हार्ड जो होता है सकत जो होता है जो छिलका होता है उसको दोना में से कोई एक करने आप इसको छिलके को अक्रोड के बाहरी छिलके को आराम से आपको मिल जाते हैं मार्केट में अंदर वाली गिरी खा लिजिए बाहर वाली छिलके को फैंकि क्या करना है बारीक मतलब मोटा मोटा अपने चूरन करने नहीं पौडर नहीं करना है मतलब जैसे हमारी चाय की पत्ती हो उस तरह का हो जाए फिर उसको क्या करना है अपने के थोड़ा सा सरसों का दे लेना है थोड़ी से जबाइन थोड़ा से नम्क अगर नम्क यूज़ करना है तो सेंधा नम्क यूज़ करिएगा और इसको अच्छी तरह पकाईए और यह जब सारी चीज़ जाएंगी कोला हो जाएंगी तो इसको च्छान लेजिए और किसी सिस्षी में बंद कर लेजिए तो अगर आप घुटने में कमर में दर्द के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं तो दोस्तों बहुत सारा फाइदा होगा अब इसमें जो में चीज़ आज़ती है कि यह जो अखरोड की गिरी होती है इससे भी तेल निकलता है तो बो भी बहुत अच्छा है और जिसको फैसियल पैरलाइ जिसको हो चुका है अगर अखरोड की तेल की मारिश करें तो दोस्तों उसके लिए यह बहुत यूप्योगी है कोई भी किसी को फैसियल पैरलाइज सिर्फ चेहरे की बात करों के चेहरे का अगर किसी को पैरलाइज है तो वो अखरोड की तेल का इस्तेमाल करें जो गिरी से बनता हो यह वाला तेल नहीं जो मैंने कहा अक्रोड की गिरी से जो तेल निकलेगा उसका फैसियर पैरलाइज के आप उसके उपर इस्तेमार करें उससे हलके हाथ से मारिश करें दोस्तों आप देखेंगे उसमें आपको बहुत बड़ी रात मिलेगी तो दोस्तों मैं चाहता ह हुआ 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 है